शारदीय और साल में पड़ने वाली सभी नवरात्रि में अखंड ज्योति जलाई जाती है। अखंड ज्योति का मतलब होता है ऐसी ज्योति जो कि खंडित ना हो। नवरात्रि में अखंड ज्योति जलाने से माता रानी प्रसन्न होती हैं और उनके आशीर्वाद से घर पर खुशहाली समृद्धि बनी रहती है। साथ ही अखंड ज्योति जलाने से मनोकामनाएं भी पूरी होती हैं। अखंड ज्योति जलाने के कई नियम भी होते हैं और इसे जलाते समय पूरी सावधानी रखनी चाहिए, क्योंकि अखंड ज्योति का बुझना शुभ नहीं होता है। लेकिन अगर बीच में ही अखंड ज्योति किसी कारण बुझ जाए या बार बार अखंड ज्योति बुझे तो ऐसे में क्या करना चाहिए? अखंड ज्योति का बार बार बुझना अशुभता का संकेत माना जाता है। अगर अखंड ज्योति बुझ जाए तो सबसे पहले माँ से क्षमा याचना करें। साथ ही अखंड ज्योति के बगल में एक छोटी दीपक भी जलाएं। अगर अखंड ज्योति किसी कारण बुझ जाती है तो इसी दीप से आप अखंड ज्योति को जला सकते हैं। शास्त्रों में अखंड ज्योति जलाने के नियम बताए गए हैं, जिसका पालन जरूर करें। अगर किसी कारण ज्योति बुझ गई है तो फिर से बाती उसी में डालकर दीपक को न लगाएं, क्योंकि बुझने के बाद इस ज्योति को खंडित माना जाता है। आप जलते दीपक में ही दूसरी बाती जोड़ दें तो आपकी ज्योति खंडित नहीं होगी। नवरात्रि में जलाई गई अखंड ज्योति पूरे नौ दिनों तक जलनी चाहिए। लेकिन अगर आप ज्योति जलाने के लिए सवा बित्ता की बाती का इस्तेमाल करेंगे तो यह कभी भी पूरे नौ दिनों तक नहीं जल पाएगी। इसलिए दीपक को बुझने से बचाने के लिए दूसरी बाती को पहली बाती में पहले ही जोड़ दीजिए। अखंड ज्योति की बाती को महत्वपूर्ण माना जाता है, इसलिए आप पहले ही सवा हाथ का रक्षा सूत्र बनाकर दीपक के बीचों बीच रख दें, जिससे कि दीपक किसी कारण बुझ जाए तो आप इस बाती से दीपक को जला सकें। अगर नौ दिन पूरे होने और नवरात्रि खत्म होने के बाद भी दीपक जलता रहे तो इसे फूंक मारकर या किसी भी तरह से खुद नहीं बुझाएं, बल्कि दीपक को स्वयं ही बुझने दें। अखंड ज्योति को देवी माँ के दाएं ओर रखा जाना चाहिए, लेकिन यदि दीपक तेल का है तो उसे बाईं ओर रखना चाहिए। अखंड दीपक की लौ को हवा से बचाने के लिए कांच की चिमनी से ढक कर रखना चाहिए। संकल्प समय खत्म होने बाद दीपक को फूंक मारकर या गलत तरीके से बुझाना सही नहीं है, बल्कि दीपक को स्वयं बुझने देना चाहिए। ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व दिशा को देवी देवताओं का स्थान माना गया है, इसलिए अखंड ज्योति पूर्व दक्षिण कोण यानी आग्नेय कोण में रखना शुभ माना जाता है। ध्यान रखें कि पूजा के समय ज्योति का मुख पूर्व या फिर उत्तर दिशा में होना चाहिए। अखंड ज्योत जलाने से पहले हाथ जोड़कर श्री गणेश, देवी दुर्गा और शिवजी की आराधना करें। दीपक प्रज्वलित करते वक्त मन में मनोकामना सोच लें और माँ से प्रार्थना करें कि पूजा की समाप्ति के साथ आपकी मनोकामना भी पूर्ण हो जाए। ज्योत को घर में अकेला छोड़ना शुभ नहीं माना जाता। ऐसे में कभी भी घर में अखंड ज्योत जलाकर घर को अकेला नहीं छोड़ें और न ही घर में ताला लगाएं। अखंड ज्योत जलाने के लिए इस्तेमाल हुए दीपक या टूटे हुए दीपक का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। नौ दिन पूरे होने के ज्योति को स्वाभाविक रूप से बुझने देना चाहिए।
दीप प्रकाश का द्योतक है और प्रकाश ज्ञान का परमात्मा से हमें संपूर्ण ज्ञान मिले, इसीलिए दीप प्रज्वलन करने की परंपरा है। कोई भी पूजा हो या किसी समारोह का शुभारंभ, समस्त शुभ कार्यों का आरंभ दीप प्रज्वलन से होता है। जिस प्रकार दीप की ज्योति हमेशा ऊपर की ओर उठी रहती है, उसी प्रकार मानव की वृत्ति भी सदा ऊपर ही उठे। यही दीप प्रज्वलन का अर्थ है। अत समस्त कल्याण की चाह रखने वाले मनुष्य को दीप जलाते समय दीप मंत्र अवश्य पढ़ना चाहिए। हिंदू धर्म में किसी भी शुभ कार्य से पहले दीपक जलाए जाते हैं। सुबह शाम होने वाली पूजा में भी दीपक जलाने की परंपरा है। वास्तुशास्त्र में दीपक जलाने व उसे रखने के संबंध में कई नियम बताए गए हैं। दीपक की लौ की दिशा किस ओर होनी चाहिए, इस संबंध में वास्तुशास्त्र में पर्याप्त जानकारी मिलती है। वास्तुशास्त्र में यह भी बताया गया है कि दीपक की लौ किस दिशा में होने पर उसका क्या फल मिलता है। नवरात्रि में अखंड दीपक क्यों जलाते हैं? नवरात्रि का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। साल में हम दो बार देवी की आराधना करते हैं। नवरात्रि के दौरान माता रानी को प्रसन्न करने के लिए श्रद्धालु कलश स्थापना, अखंड ज्योति माता की चौकी आदि तरह के पूजन अर्चन करते हैं। नवरात्रि के नौ दिन हम घर पर कलश स्थापना और अखंड ज्योत जलाते हैं। अखंड ज्योति पूरे नौ दिन तक बिना बुझे जलाने का प्रावधान है। अखंड ज्योति जलाने के बाद आप उसे अकेला नहीं छोड़ सकते हैं और अगर ये ज्योति बुझ जाए तो अपशगुन होता है। नवरात्रि में अखंड ज्योति, नवरात्रि में नौ दिनों तक देवी माँ को प्रसन्न करने और मनवांछित फल पाने के लिए गाय के देशी घी से अखंड ज्योति प्रज्वलित की जाती है। लेकिन अगर गाय का घी नहीं है तो अन्य घी से भी आप माता के सामने अखंड ज्योति जला सकते हैं। नवरात्रि के दौरान नौ दिन तक दीपक को जलाए रखना अखंड ज्योति कहलाता है। मान्यता है कि नवरात्रि में दीपक जलाए रखने से घर परिवार में सुख शांति बनी रहती है और सभी कार्य सिद्ध हो जाते हैं। इसलिए नवरात्रि के पहले दिन संकल्प करते हुए अखंड दीपक को जलाना चाहिए और नियमानुसार उसका संरक्षण करना चाहिए। अखंड ज्योति जलाने की विधि। नवरात्रि के दौरान जलाए जाने वाले दीपक यानी अखंड ज्योति को जलाने के भी कुछ नियम हैं, जिनका पालन हमें करना चाहिए ताकि हमें मनवांछित फल की प्राप्ति हो सके। आमतौर पर लोग पीतल के दीप पात्र में अखंड ज्योति प्रज्वलित करते हैं। यदि आपके पास पीतल का पात्र न हो तो आप मिट्टी का दीप पात्र भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर मिट्टी के दीप पात्र में अखंड ज्योति जलाने से पहले दीप पात्र को एक दिन पहले पानी में भिगो दें और उसे पानी से निकालकर साफ कपड़े से पोंछकर सुखा लें। नवरात्रि के पावन मौके पर कुछ खास चीज़ें घर लाना बहुत शुभ माना गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इन चीज़ों को घर लाने से माता रानी की कृपा बनी रहती है और कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती। हिंदू धर्म में शारदीय नवरात्रि के पर्व का विशेष महत्व है।
नौ दिनों तक चलने वाला ये पावन त्योहार माँ दुर्गा को समर्पित है। इन दिनों देवी दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। कहते हैं कि इन दिनों जो भी भक्त माता रानी से सच्चे दिल से कुछ भी मांगता है तो माँ अपने भक्तों की पुकार को खाली नहीं जाने देती। भक्त भी अपनी माँ के स्वागत में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते। वे पूरे नौ दिनों उपवास करते हैं और माँ की आराधना में लीन हो जाते हैं। आपको बता दें, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार नवरात्रि पर कुछ विशेष चीज़ें लाना बहुत शुभ माना गया है। कहते हैं कि इन चीज़ों को घर लाने से माँ दुर्गा बहुत प्रसन्न होती हैं और अपने भक्तों पर कृपा बनाए रखती हैं। तो चलिए जानते हैं उन खास चीज़ों के बारे में घर ले आएं। चांदी का सिक्का धार्मिक रूप से नवरात्रि में चांदी का सिक्का घर लाना बेहद ही शुभ माना जाता है। इसे माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है। कहते हैं कि चांदी के सिक्के को लाकर उसे मंदिर में स्थापित कर पूजने से घर में बरकत बनी रहती है और पैसों की कमी नहीं होती। ऐसे में आप भी इस नवरात्रि चांदी का सिक्का अपने घर ला सकते हैं। हालांकि धार्मिक रूप से जिस सिक्के पर माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की तस्वीर बनी हो, उसे ज़्यादा पवित्र माना जाता है। तुलसी का पौधा धार्मिक रूप से बहुत शुभ माना जाने वाला तुलसी का पौधा अगर अभी तक आपके घर में नहीं है तो इस नवरात्रि एक तुलसी का पौधा ज़रूर खरीद लाएं। नवरात्रि के पावन मौके पर इसे लाना बेहद ही शुभ माना जाता है। कहते हैं कि इन दिनों रोज़ाना माँ तुलसी के आगे दिया लगाने और जल देने से माता रानी प्रसन्न होती हैं और घर में सुख शांति बनी रहती है। माँ लक्ष्मी की तस्वीर। नवरात्रि में माता लक्ष्मी की तस्वीर या मूर्ति लाना भी बहुत शुभ माना जाता है। कहते हैं कि नवरात्रि में माँ दुर्गा की ही स्वरूप देवी लक्ष्मी की पूजा करने से घर में हमेशा सुख और समृद्धि बनी रहती है। हालांकि मूर्ति या तस्वीर लाते समय ध्यान रखें कि माता लक्ष्मी बैठी हुई मुद्रा में हो। धार्मिक रूप से इसे ही शुभ बताया गया है। माता रानी के सोलह श्रृंगार। नवरात्रि में माता रानी का सोलह श्रृंगार करना बहुत ही शुभ माना जाता है। कहते हैं कि जो महिलाएं नवरात्रि में माँ दुर्गा को सोलह श्रृंगार अर्पित करती हैं, उन्हें अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। ऐसे में आपको नवरात्रि में ज़रूर माता रानी के लिए श्रृंगार का सामान लाना चाहिए। आप अपने घर में विरामण माता रानी की मूर्ति या तस्वीर का श्रृंगार भी कर सकती हैं। नवरात्रि में इसका बहुत महत्व बताया गया है। करें कलश की स्थापना। नवरात्रि के पहले दिन कलश की स्थापना करने का विशेष महत्व है। ऐसे में आप नवरात्रि में कलश जरूर खरीदें।